Everyone and welcome back to YouTube channel ashutalks. आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही अच्छी hiring अपॉर्चुनिटी के बारे में बताने वाला हूं, जो कि आपको L T I company की तरफ से देखने मिल जाती है। L T I की जॉब अपॉर्चुनिटी वन मंथ पहले फिर से आई, आई थी, लेकिन बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जो अप्लाई नहीं कर पाए थे किसी रीजन की वजह से। बट आप सभी के लिए फिर से अपॉर्चुनिटी आ रही है। अगर आप इंजीनियरिंग कैंडिडेट्स हो, नॉन इंजीनियरिंग कैंडिडेट्स हो, तो आप इस अपॉर्चुनिटी में अप्लाई कर सकते हो। पूरी डिटेल में मैं आपको चीजें बताने वाला हूँ, तो वीडियो के एंड तक जरूर देखना। एंड इस अपॉर्चुनिटी को ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। एंड आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो अभी के अभी इस अपॉर्चुनिटी को अप्लाई कर देना, क्योंकि यहाँ पे लास्ट डेट मेंशन नहीं है एंड कभी भी एक्सपायर हो सकती है। तो जब तक के यहाँ पे फॉर्म एक्सेप्ट किए जा रहे हैं तब तक के आपको अप्लाई कर देना है। सबसे पहले चीज यहाँ पे आप देख सकते हो, ये L T I का आपको पेज देखने मिल जाता है, जहाँ पे इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स और नॉन इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मेंशन किया गया है, जो कि हम वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं। साथ साथ यहाँ पे आपको एक फॉर्म देखने मिल जाता है, बेसिक सा फॉर्म है जो कि आपको फिलअप करना होगा। इस फॉर्म को फिलअप कर देते हो, यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको अपलोड अपना रिज्यूम अपलोड करना होता है एंड यहाँ पे आपको एप्लीकेशन जो है वो सबमिट कर देना होता है। ओके, तो इस तरह से आप इस अपॉर्चुनिटी में अप्लाई कर सकते हो। एंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर ली जाए तो गाइस सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स के लिए। तो अगर आप बी बीटेक कैंडिडेट हो तो आप इस अपॉर्चुनिटी में अप्लाई कर सकते हो। नॉन बी बीटेक कैंडिडेट्स के लिए भी अपॉर्चुनिटी है, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। सभी ब्रांचेस एलिजिबल है, आप mechanical, civil, C S, I T कोई भी ब्रांच से बिलोंग करते हो अप्लाई कर सकते हो। आपकी एज चौबीस ईयर से कम होनी चाहिए एंड यहाँ पे एकेडमिक गैप अलाउड है, लेकिन ड्रॉप ईयर अलाउड नहीं है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। आपने फोर ईयर में आपका इंजीनियरिंग कंप्लीट कर किया होना चाहिए एंड सिक्सटी परसेंट इसका क्राइटेरिया यहाँ पे आपको मेंशन किया गया है। ओके, यही बेसिक डिटेल्स यहाँ पे मेंशन की है। सिक्सटी परसेंट इसका क्राइटेरिया है सभी जगह पे। फुल टाइम कोर्स किया किया जाने वाला है। Twenty twenty one and twenty twenty two summer pass out batch के लिए ये अपॉर्चुनिटी होने वाली है। आप एक इंडियन सिटीजन होने चाहिए and U G C and A I C T E approved अगर आप कॉलेज से बिलोंग करते हो तो आप इस अपॉर्चुनिटी में अप्लाई कर सकते हो। यही बेसिक डिटेल्स दी गई है। अब नॉन I T के बारे में डिस्कस करेंगे, उससे पहले एक अपॉर्चुनिटी आ जाती है आप सभी के लिए, जो कि आ जाती है गीक्स फॉर गीक्स की तरफ से, उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो KBC कौन बनेगा कोटपति। तो गाइस गीक्स फॉर गीक्स आप सभी के लिए एक बहुत अच्छा इवेंट लाया है जिसका नाम है फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट, जहां पे आपको टेन क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाएंगे। उस क्वेश्चन के लिए आपको फिफ्टी मार्क्स दिए जाएंगे एंड यहाँ पे आपको फाइव मिनट्स का ड्यूरेशन प्रोवाइड किया जा रहा है। यहाँ पे जो कोडिंग क्वेश्चंस होने वाले हैं, यहाँ पे आपका जो क्विज होने वाला है वो टोटली कोडिंग पे बेस होने वाला है, जहाँ पे आप देख सकते हो कौन बनेगा कोटपति is a quiz competition which is free to participate. तो आप सभी कैंडिडेट्स यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हो। अगर आप जॉब करते हो, अगर आप जॉब सीकर हो, अगर आप स्टूडेंट हो, कोई भी बैच से बिलोंग करते हो, नो मैटर what, आप इस अपॉर्चुनिटी में अप्लाई कर सकते हो। एंड फोर्थ से टेंथ ऑफ अक्टूबर तक के ये क्विज चलने वाला है, जिसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, जहां पे आपको कोई भी एक दिन लीडर बोर्ड पे रैंक करना है सेवन क्विजेस में से। साथ साथ यहाँ पे fastest finger finger first round होने वाला है, मतलब एज सुन एज पॉसिबल सबसे पहले आपको इसमें इसका जो है आंसर करना होगा। इस राउंड के बाद लीडर बोर्ड के जो टॉपर होते हैं सेवन क्विजेस के, वो फाइनल राउंड के लिए सिलेक्ट किए जाएंगे, जिनका एक लाइव क्विज होने वाला है फोर्टीन अक्टूबर को। चलिए शुरू करते हैं इस अद्भुत खेल को जिसका नाम है कौन बनेगा कोटपति। तो आप इस अपॉर्चुनिटी में अप्लाई कर सकते हो, लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। और भी डिटेल जानना है तो आप जान सकते हो। यहाँ पे आपको अपकमिंग इवेंट में और भी इवेंट्स के बारे में पता चल जाएगा।
अब वापस आ जाते हैं हम एलटीआई की तरफ से अपॉर्चुनिटी के बारे में। एंड ये जो अपॉर्चुनिटी होने वाली है नॉन इंजीनियरिंग कैंडिडेट्स के लिए होने वाली है, जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी टू batch से पास आउट है, जहाँ पे B S C, B C A, B C S and B B A candidates apply कर सकते हैं। अगर आपकी computer science, information technology, information science and electronics branch है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं एंड आपकी एज ट्वेंटी थ्री से लेस होनी चाहिए। ओके, यहाँ पे सिर्फ फिफ्टी परसेंटेज का क्राइटेरिया है, इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स को सिक्सटी परसेंटेज का क्राइटेरिया था। बाकी सभी चीजें सेम है, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। आपको क्या करना है, इस फॉर्म को बहुत ही केयरफुली फिलअप कर देना है and as soon as possible इसको फिलअप करना है, क्योंकि लास्ट टाइम ऐसा ही हुआ था, बहुत सारे कैंडिडेट्स ने अप्लाई कर दिया था एंड इसकी जो लिंक है वो ओवर हो गई थी। ओके, फॉर्म एक्सेप्ट करना बंद कर दिया था। तो आपको अभी के अभी इसमें अप्लाई कर देना है, जहाँ पे बेसिक डिटेल्स है name, gender, birth, phone number, email address, degree, branch, college name and all. Okay, तो सभी डिटेल्स आप फिलअप कर दीजिए। आधार नंबर, रिज्यूमे अच्छे से अपलोड कीजिए, अपडेटेड रिज्यूमे अपलोड कीजिए, क्योंकि रिज्यूमे के बेसिस पे शॉर्टलिस्टेड आप होते हो। ओके, फिर I agree पे क्लिक करके सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक कर देना है। I hope आपको ये अपॉर्चुनिटी पसंद आई हो, वीडियो पसंद आया हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर देना। Thank you for watching this YouTube video till the end.